हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में एंड एक और नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं होंडा की Hornet 2.0 के बारे में। आज हम देखेंगे कि Real Life में ये बाइक कैसे दिखती है एंड इसके जो फीचर्स है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो ये वीडियो पूरा एंड तक देखना। ऑल्सो आप मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो मेरे यूट्यूब चैनल को एंड बेल आइकन को भी प्रेस करो, जिससे मेरे आपको सारे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहेगी। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए गई सबसे पहले बाइक के लुक एंड डिज़ाइन के बारे में बात कर लेते हैं। तो फ्रंट लुक की बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा फुल एलईडी हेडलैम्प जो काफ़ी स्टाइलिश लगता है एंड बाइक काफ़ी अट्रैक्टिव दिखती है। ऑल्सो बाइक के फ्रंट लुक में आपका एक चीज़ पर डेफिनेटली ध्यान जाएगा, वो है इसके सस्पेंशन सेटअप। आपको यहाँ पर गोल्डन कलर में यूएसडी फोक्स मिलते हैं जो काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं एंड इस सेगमेंट की कोई बाइक में आपको ये सस्पेंशन नहीं मिलते। रेयर लुक की बात करें तो जो प्रीवियस जनरेशन की हॉर्नेट आती थी वो ही सेम टाइप की आपको एक्स शेप में यहाँ पे एलईडी टेल लाइट्स मिल जाएगी। एंड I think ये Hornet 2.0 है तो यहाँ पर कंपनी को कुछ यहाँ पे नया करना चाहिए था इसकी टेल लाइट्स में। साइड प्रोफाइल की बात करें तो हॉर्नेट बहुत ही स्टाइलिश लगती है साइड से भी एंड आपको बहुत ही स्टाइलिश वे में हॉर्नेट लिखा हुआ मिल जाएगा इसके टैंक के ऊपर एंड आपको थोड़े बहुत ग्राफिक्स भी मिल जाते हैं। मेरे को तो ये 2.0 हॉर्नेट का ओवरऑल लुक एंड डिज़ाइन काफ़ी पसंद आया, काफ़ी अच्छा लगा। आपको इस बाइक का लुक कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो गाइस अब बात करते हैं इसके इंजन डिस्प्लेसमेंट की। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा 184 सीसी का एयर कूलिंग इंजन जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करेगा 17 bhp का एंड मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करेगा 16.1 Nm का। ऑल्सो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको 5 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाएगा, यानी कि इस बाइक में 5 गियर्स होंगे। एक चीज़ जो मुझे पसंद नहीं आई एंड बहुत सारे लोग इसके बारे में कंप्लेन कर रहे हैं वो है इसका एयर कूलिंग इंजन। कम से कम यहाँ पर आपको ऑयल कूलिंग मिल जाता है तो काफ़ी अच्छा होता है, क्योंकि हम इसके सेगमेंट की बाइक्स को देखें तो वहाँ पर आपको ऑयल कूलिंग भी मिलता है एंड लिक्विड कूलिंग भी मिलता है, लेकिन फ्रेंड्स अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर आपको सिर्फ एयर कूलिंग मिलता है। ये आज के मॉडर्न ज़माने की स्पोर्ट्स बाइक है तो यहाँ पर कम से कम ऑयल कूलिंग तो होना चाहिए था। टायर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको ट्यूबलेस टायर्स मिल जाएंगे एंड फ्रंट टायर की साइज है 110 सेक्शन 70 बाई 17 एंड जो रेयर टायर है उसकी साइज है 140 सेक्शन 70 बाई 17। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका जो पीछे का टायर है तो जो कॉर्नरिंग है वो आपकी काफ़ी अच्छी हो जाएगी, राइडर को काफ़ी अच्छा कॉन्फिडेंस मिलेगा। ऑल्सो अगर हम ऑफ रोडिंग की बात करें तो वो भी आप बहुत ही अच्छी तरीके से कर पाओगे इसके वाइट टायर की वजह से।
अब बात करते हैं इसकी ब्रेकिंग की एंड डिस्क साइज की। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा single channel ABS and front में आपको एबीएस मिलेगा। ड्यूअल चैनल एबीएस होता तो काफ़ी अच्छा रहता। फ्रंट डिस्क की साइज है 276 mm एंड जो रेयर डिस्क है उसकी साइज है 220 mm। सस्पेंशन सेटअप की बात करें तो फ्रंट में आपको मिलेंगे यूएसडी फोक्स यानी कि upside down suspension setup and rear में आपको मिलेगा monoshock suspension setup. Also friends, मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहाँ पर आपको जो यूएसडी फोक्स मिल रहे हैं वो इस सेगमेंट के आपको कोई बाइक में नहीं मिलते एंड ऑल्सो ये गोल्डन कलर में पेंटेड है तो काफ़ी अट्रैक्टिव भी लगते हैं। सीटिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको स्प्लिट सीट्स मिल जाएगी जो काफ़ी अट्रैक्टिव लगती है एंड बाइक का जो ओवरऑल लुक एंड डिज़ाइन है वो अब काफ़ी बेटर हो गया है। एंड इसकी सीट हाइट की बात करें तो इसकी सीट हाइट ऑलमोस्ट 790 mm है। मैं एग्जैक्ट नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि अभी तक होंडा ने इसकी सीट हाइट के बारे में कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं किया है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा 167 mm का। इस बाइक के वेट की बात करें तो 142 kg है इस बाइक का वेट। तो फ्रेंड्स जो बाइक है वो काफ़ी लाइट वेट है, तो आपको डेफिनेटली इस बाइक को चलाने में मज़ा आने वाला है। इस बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाएगी 12 लीटर्स की फ्यूल टैंक। अब बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो यहाँ पर आपको जो नॉर्मल इन्फॉर्मेशन मिलती है जैसे कि स्पीडोमीटर है, ओडोमीटर है, टेकोमीटर है, ट्रिप मीटर है, वो तो आपको मिलेंगे ही, लेकिन साथ में आपको यहाँ पर गियर पोजीशन इंडिकेटर भी मिल रहा है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। ऑल्सो ये फुली डिजिटल है एंड लुक में भी काफ़ी अच्छा लगता है। अब बात करते हैं इस बाइक की प्राइसिंग की, तो मेरे सिटी में इसकी ऑन रोड प्राइस है rupees one lakh forty five thousand rupees. आपके सिटी की ऑन रोड प्राइस में रुपीज़ टू थाउजेंड या थ्री थाउजेंड का डिफरेंस हो सकता है एंड मेरे अकॉर्डिंग ये बाइक थोड़ी सी ओवर प्राइस है। ऑल्सो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इसकी जो प्राइसिंग है वो सही लगी या नहीं लगी। बाइक की माइलेज की बात करें तो आपको डेफिनेटली अराउंड 45 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज तो यहाँ पे मिल ही जाएगी। बाकी तो आप किस टाइप से बाइक को राइड करोगे उसके ऊपर डिपेंड करता है। ऑल्सो फ्रेंड्स मैं करता हूँ यहाँ पर मेरा वीडियो एंड एंड फ्रेंड्स मैं इस बाइक को बहुत ही जल्द राइड करने वाला हूँ एंड अपना Ride Experience भी शेयर करूँगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब करो मेरे यूट्यूब चैनल को इस तरीके से इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए एंड बेल आइकन को भी प्रेस करो जिससे मेरे आपको सारे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहेगी। शेयर करो ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye friends, take care and stay safe.